किसी मुद्दे पर बहुत विश्लेषण करोगे तो निर्णय लेने की क्षमता को लकवा मार देगा। ये बात आईआईएम अहमदाबाद के प्रोफेसर कुच्छल ने एमबीए की किसी क्लास में कही तो एक छात्र ने इसे अचूक मंत्र की तरह गांठ में बांध लिया। फिर क्या था, उस छात्र ने विषम परिस्थितियों में भी त्वरित निर्णय लेने की क्षमता अपने अंदर इस तरह विकसित कर ली कि उसने अपने पूरे करियर में शानदार सफलताएं हासिल की। यह कहानी है उस शख्स की जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार हैं। नाम है अमित खरे। बिहार jharkhand कैडर के 1985 बैच के सेवानिवृत्त आईएएस रहे। केंद्र में शिक्षा विभाग के सचिव के रूप में नई शिक्षा नीति बनाने में उनकी अहम भूमिका रही है। रिटायरमेंट के बाद प्रधानमंत्री ने उन्हें सलाहकार बनाया। दो साल का कार्यकाल पूरा होने के बाद अब उन्हें एक बार फिर से सेवा विस्तार दिया है। बिहार के बहुचर्चित 940 करोड़ के चारा घोटाले को उजागर करने वाले अफसर के रूप में मशहूर रहे अमित खरे का भारतीय प्रशासनिक सेवा में 36 सालों का करियर बेहद शानदार रहा है। वर्ष 1996 में jharkhand के चाईबासा जिले के उपायुक्त के तौर पर जब पशुपालन विभाग में सरकारी राशि की गलत तरीके से निकासी की एक शिकायत मामूली तौर पर मिली थी तो उन्होंने खुद इसकी तत्काल जांच की। इसके पहले के उपायुक्तों को भी ऐसी शिकायतें मिली थीं, लेकिन किसी ने गौर नहीं किया। खरे ने पहली नजर में ही भांप लिया कि यह बड़ी गड़बड़ी है और इसमें बड़े लोगों की संलिप्तता है। उन्होंने पशुपालन विभाग की ओर से ट्रेजरी में भेजे गए तमाम बिल रुकवा दिए। ब्लॉक के अफसरों को भी अलर्ट किया। इधर गड़बड़ियों को अंजाम देने वाले अफसरों, सप्लायरों को भनक मिली तो उन्होंने फाइलें नष्ट करने की कोशिश की, पर अमित खरे चौकस थे। उन्होंने विभाग के अफसरों को तलब किया तो कार्यालय छोड़कर भाग खड़े हुए। उन्होंने कुछ घंटों के भीतर पशुपालन विभाग के कार्यालय को सील कर दिया। जिला कोषागार और बैंक को निर्देश दिया गया कि पशुपालन विभाग के किसी भी बिल का भुगतान न करें। सभी पुलिस थानों को सतर्क कर दिया कि कोई पशुपालन विभाग के दस्तावेजों को नुकसान नहीं पहुंचा पाए। जाहिर है, कार्रवाई में देर होती तो अमित खरे पर घोटालेबाजों को संरक्षण देने वाले राजनीतिकों और बड़े अफसरों का दबाव पड़ सकता था। खैर, चाईबासा में पशुपालन घोटाले की पहली एफआईआर हुई तो दूसरे जिलों में भी ऐसी गड़बड़ियां पकड़ी जाने लगीं। लालू प्रसाद यादव सहित कई लोग इसी घोटाले के सजायाफ्ता हैं। घोटाला उजागर करने के बाद बिहार की तत्कालीन सरकार ने खरे को शंटिंग पोस्ट पर भेज दिया था, लेकिन वह जहां भी रहे उन्होंने अपनी कार्यकुशलता की छाप छोड़ी। रांची के हिनू स्थित केंद्रीय विद्यालय से मैट्रिकुलेशन, सेंट स्टीफन्स कॉलेज, नई दिल्ली से भौतिक विज्ञान में स्नातक और अहमदाबाद से प्रबंधन में पीजी करने वाले अमित खरे ने बिहार का विभाजन होने के बाद jharkhand कैडर चुना था। आईएएस चुने जाने के बाद उनकी पहली पोस्टिंग लातेहार में एसडीओ के रूप में हुई थी। बाद में चाईबासा के उपायुक्त के पद पर भेजे गए तो उन्होंने डायन प्रथा की आड़ में महिलाओं की प्रताड़ना के खिलाफ गांव-गांव में एक बड़ा अभियान शुरू किया।
हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका महाश्वेता देवी ने भी उनके काम की सराहना की थी। मेधा घोटालों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहने वाले बिहार में मेडिकल और इंजीनियरिंग की पारदर्शी परीक्षा प्रणाली स्थापित करने का श्रेय अमित खरे को ही जाता है। उनके ही प्रयासों से बिहार में उन्नीस में मेडिकल और इंजीनियरिंग की संयुक्त प्रवेश परीक्षा शुरू हुई थी। jharkhand में शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव और रांची विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में भी उन्होंने सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए जो कदम उठाए, उसकी चर्चा आज भी होती है।
IDTV indradhanush.